आज हम बनाएंगे बिना स्टीम किए राइस के मोदक। राइस फ्लोर के मोदक बनाएंगे जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। ये देखिए, अंदर से फीलिंग देख सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनी है। गणपति बप्पा भी खुश हो जाएंगे। तो जल्दी से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my kitchen. Teena kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले गैस पर कढ़ाई रखेंगे, इसमें डालेंगे टू टी एस पी देसी घी। देसी घी डाल के हमें इसे गर्म होने के लिए छोड़ देना है। दूसरी साइड हम रख देते हैं एक पैन, इसमें डालेंगे एक कप पानी। पानी को गर्म करने के लिए रख देंगे। कढ़ाई में जो घी डाला है ये देखिए मेल्ट होना शुरू हो गया है। इसमें डालेंगे एक कप राइस फ्लोर, चावल का आटा डालना है और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनना है, लेकिन इसका कलर चेंज नहीं करना है हमें। इसे हम सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका हल्का कच्चापन निकल जाए। इतना ही भूनना है, कलर को चेंज नहीं होने देना है। ये देखिए कितने अच्छे से भून लिया है मैंने यहाँ तीन मिनट के लिए। अब इसमें डालना है हमें जो गर्म पानी हमने करके रखा है, गर्म पानी इसमें पूरा डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। लम्स फ्री मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे half cup milk maid, condense milk डालना है आधा कप। मिल्क मेड डालने के बाद अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है थोड़ा थिक होने तक। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मिक्स हो गया है, इसमें कोई भी लम्स नहीं है। आधा चम्मच देसी घी डाल देंगे और फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमें इसे ढककर तीन मिनट के लिए छोड़ना है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मैंने यहाँ गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और ढककर छोड़ देंगे। तीन मिनट के बाद ये देखिए डो को हमने निकाल लिया है एक प्लेट में, हाथ लगाने लायक हो गया है, हल्का गर्म है। इसे हमें मसलना है मुलायम होने तक। इस तरह से हम हथेली से इसे मसल लेंगे और एक डो रेडी कर लेंगे मुलायम। ये देखिए कितना अच्छा हमारा डो रेडी हो गया है। गैस पर पैन रखेंगे, इसमें डालेंगे वन टी बी एस पी मगज के बीज मेलन सीड्स लेना है, पाँच से छः बादाम और चार लेंगे काजू। इन्हें हमें हल्का रोस्ट करना है। इसे हम रोस्ट करके बाहर निकालेंगे। ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करने के बाद टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये रोस्ट हो गए हैं, इसे बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ रेडी कर लिए हैं, बादाम और काजू के टुकड़ी कर लिए हैं मैंने यहाँ कट कर लिए। वन टी बी एस पी डालेंगे टूटी फूटी। टूटी फूटी आप कोई भी कलर के ले सकते हैं, मेरे पास यहाँ रेड कलर की है। दो चम्मच डालेंगे भर के coconut powder, two T B S P dry coconut powder, आप कद्दूकस करके भी ड्राई कोकोनट ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे टू टी बी एस पी दो चम्मच फुल भर के गुलकंद, हमें इसमें गुलकंद डालना है। आधा चम्मच डालेंगे फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अच्छे से फीलिंग को हम मिक्स कर लेंगे। बहुत टेस्टी फीलिंग बनकर रेडी होती है। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है।
अब हम मोदक रेडी करेंगे। फिलिंग और डो सब रेडी कर लिया है। मोदक का साचा लेंगे। मैंने यहाँ ग्रीस कर रखा है साचे को। इसमें इस तरह से दबाते हुए डो को साइड से चिपकाना है। ये देखिए अच्छे से बीच में होल कर लिया है। अब इसमें जो फिलिंग हमने रेडी की है दबा के भर लेंगे। मैंने यहाँ थोड़े बड़े साइज के बनाए हैं, अगर आप छोटे साइज के बनाएंगे तो बहुत सारे बन जाएंगे। अब इसे दबाते हुए इस तरह से ये देखिए प्रेस करेंगे और मोदक को निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सभी मोदक बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए कितने खूबसूरत मोदक हमारे बनकर रेडी हो गए हैं, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बहुत जल्दी भी बनते हैं। ये देखिए सारे मोदक हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। अब इसके ऊपर थोड़ा केसर का दूध लगा देंगे ताकि देखने में खूबसूरत लगे। इसके ऊपर थोड़ा मैंने यहाँ ब्रश से केसर का दूध लगा दिया है, हल्की हल्की केसर लगा दी है। सभी मोदक हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। इस तरह से आप एक बार इस गणपति पर मोदक जरूर ट्राई कीजिए, गणपति बापा भी खुश हो जाएंगे। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कर लें न्यू मोर रेसिपीज के लिए। हम जल्द एक न्यू रेसिपी के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।